हेलो बच्चों, आप सबका कक्षा सात विज्ञान विषय के अध्याय दो, प्राणियों में पोषण के अभ्यास प्रश्न उत्तर की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने आपकी नवीनतम बुक 2024-25 के अनुसार अध्याय एक, पादपों में पोषण के समस्त अभ्यास प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप अध्याय एक के समस्त अभ्यास प्रश्नों के सॉल्यूशन को आराम से देख सकते हैं। आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे अध्याय दो के अभ्यास प्रश्नों को। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न है, उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपके सामने कुछ रिक्त स्थान दी गई है, हमें इन रिक्त स्थानों की उचित शब्दों की मदद से पूर्ति करनी है। पहली खाली जगह है मानव पाचन के मुख्य चरण। तो मानव पाचन के मुख्य चरण कौन कौन से हैं? तो मानव पाचन के मुख्य चरण है, पहला है अंतःग्रहण। कौन सा है? अंतःग्रहण यानी भोजन को अंदर की तरफ ग्रहण करना। दूसरा है पाचन। कौन सा है? पाचन। तीसरा है अवशोषण। कौन सा है? अवशोषण। चौथा है स्वांगीकरण। और अंतिम चरण है वो है निष्कासन। कौन सा है? निष्कासन। तो ये मानव पाचन के मुख्य चरण है। पहला है अंतर्ग्रहण, भोजन को अंदर ग्रहण करना, फिर उस भोजन का पाचन करना, फिर उस भोजन में से जरूरी पोषक तत्वों का अवशोषण करना, फिर समांगीकरण यानी कि उनमें से जो अनुपयोगी पदार्थ है उनको अलग करना, और फिर निष्कासन, उन अनुपयोगी पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना। ख है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? तो उसका नाम क्या है? यकृत है। तो दूसरी खाली जगह में क्या आ जाएगा बच्चों? दूसरी खाली जगह में आ जाएगा यकृत। तीसरी खाली जगह, आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं खाली जगह का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं। तो आमाशय के अंदर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और आपके पाचक रस, कौन से रस? पाचक रस का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं। ग है क्षुद्रांत यानी छोटी आंत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान अनेक प्रवद्र अथवा उभार होते हैं जो कहलाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें बच्चों हम कहते हैं दीर्घरोम। उन्हें क्या कहते हैं? दीर्घरोम कहते हैं। ड है अमीबा भोजन का पाचन खाली जगह में करता है। किसमें करता है? तो अमीबा भोजन का पाचन खाद्यधानी में करता है। किसमें करता है? खाद्यधानी में अमीबा भोजन का पाचन करता है। तो ये था आपका प्रश्न संख्या एक। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या दो, सत्य और असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। पहला कथन है मंड का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है। दूसरा कथन है जीभ लाला ग्रंथि को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है। तीसरा कथन है पित्ताशय मंड पीत रस अस्थायी रूप से भंडारित होता है। पित्ताशय मंड पीत रस, पित्ताशय मंड में पीत रस अस्थायी रूप से भंडारित होता है। फिर ग, रूमिनेंट, रूमिनेंट का मतलब होता है कि जो जुगाली करने वाले जीव होते हैं, कौन से जीव? जुगाली करने वाले जीव, जुगाली करने वाले जीव निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे धीरे चबाते रहते हैं। ये आपके सामने चार कथन दिए हुए हैं। तो इनमें से देखो जो आपका पहला कथन है वो कैसा है? असत्य है, गलत है। दूसरा कथन, दूसरा कथन आपका बिल्कुल सत्य है। तीसरा कथन, तीसरा कथन भी आपका सत्य है। और चौथा कथन ये भी आपका सत्य है। तो कथन एक केवल असत्य है, बाकी तीनों कथन, बाकी तीनों कथन कैसे हैं? तो बाकी तीनों कथन है वो सत्य है। कैसे हैं? सत्य है। ठीक, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से सही विकल्प पर राइट का चिन्ह लगाइए। क है वसा का पूर्ण रूपेण पाचन जिस अंग में होता है वह है। वसा का पूर्ण रूप से पाचन जिस अंग के अंदर होता है वह है, तो वह है आपकी क्षुद्रांत, जिसे हम छोटी आंत के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? जिसे हम छोटी आंत के नाम से जानते हैं। अगला, जल का अवशोषण मुख्यतः जिस अंग द्वारा होता है वह है। तो जल और खनिज लवणों का जो अवशोषण होता है वो बृहद आंत्र यानी बड़ी आंत के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? बृहद आंत्र यानी कि बड़ी आंत के द्वारा होता है। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखो चित्र देखोगे तो ये मानव पाचन तंत्र के अलग-अलग भाग है, जिसमें देखो ये जीवा यानी जीभ है, फिर ये आपका मुख यानी मुख गुहा है, फिर ये ग्रसिका है, फिर यहाँ पर ये डायफ्राम है, फिर यहाँ पर ये पित्ताशय है जिसमें पित्त रस का भंडारण होता है, फिर ये पित्त नली है, फिर ये यकृत है, फिर ये अग्नाशय है, यहाँ पर आमाशय है, क्षुद्रांत यानी छोटी आंत है, ये बृहदांत यानी बड़ी आंत है, फिर ये गुदा द्वार है, और यहाँ पर ये क्या है? परिशेषिका है। ये मानव पाचन तंत्र के मुख्य भाग है। आगे बढ़े प्रश्न संख्या चार, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान या कथनों का मिलान कॉलम बी में दिए गए कथनों से कीजिए। कॉलम ए और कॉलम बी। कॉलम ए में देखो खाद्य घटक, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और वसा ये दिए हुए हैं। कॉलम बी में पाचन के उत्पाद, वसा अम्ल और ग्लिसरॉल, शर्करा और एमिनो अम्ल। अब हमें इनका उचित के साथ क्या करना है? मिलान करना है। तो देखो यहाँ पर जो खाद्य घटक है और यहाँ पर क्या है? पाचन के उत्पाद है। एक भाग में लिखा हुआ है आपके खाद्य घटक और ये सब खाद्य घटक है और ये पाचन के बाद उत्पाद है। देखो कार्बोहाइड्रेट का क्या होगा? शर्करा।
प्रोटीन का क्या होगा? अमीनो अम्ल। और वसा किसमें बदलेगा? वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में, है ना? भाई कार्बोहाइड्रेट पाचन के बाद किसमें बदलेगा? शर्करा में। प्रोटीन पाचन के बाद किसमें बदलेगा? एमिनो अम्ल में। और वसा पाचन के बाद किसमें बदलेगी? वसा अम्ल और ग्लिसरॉल के अंदर। ठीक, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या पांच। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दिया हुआ है कि दीर्घ रोम क्या है, दीर्घ रोम क्या है और वह कहाँ पाए जाते हैं और उनके कार्य क्या है। तीन प्रश्न हैं। दीर्घ रोम होते क्या है, ये पाए कहाँ जाते हैं और उनके कार्य क्या है। तो क्षुद्रांत छोटी आंत की आंतरिक भित्ति पर, छोटी आंत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती है जिन्हें हम दीर्घ रोम अथवा रसांकुर कहते हैं। तो दीर्घ रोम है क्या? छोटी आंत की आंतरिक भित्ति पर मौजूद अंगुली के समान जो प्रवद्र अथवा उभरी हुई संरचनाएं होती है उन्हें कहते हैं हम दीर्घ रोम। ये कहाँ पाए जाते हैं? तो छोटी आंत की आंतरिक भित्ति पर। अब इनके काम क्या है? तो दीर्घ रोम पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु तलीय क्षेत्र या सन्निहित क्षेत्र को बढ़ा देते हैं। दीर्घ रोम पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु सतही क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। प्रत्येक दीर्घ रोम में सूक्ष्म रुधिर वाहिकाओं का क्या होता है? जाल फैला होता है। प्रत्येक दीर्घ रोम के अंदर छोटी छोटी रुधिर वाहिकाओं का जाल फैला रहता है और दीर्घ रोम की सतह से पचे हुए भोजन का क्या होता है? अवशोषण होता है तथा यह रुधिर वाहिकाओं के अंदर क्या होता है? चला जाता है। तो हम कह सकते हैं कि जो दीर्घ रोम है वो पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु जिम्मेदार होता है या उसके पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु सतही क्षेत्रफल को बढ़ाकर अवशोषण की दर को बढ़ाने का क्या करता है? कार्य करता है। ठीक, यहाँ पर आपके सामने चित्र दिया हुआ है, ये आपके दीर्घ रोम का चित्र है जिसमें देखो इसके ये अलग अलग भाग है, ये अस्तर है, ये लैक्टिल है और ये क्या है, इसके रक्त कोशिकाओं का जाल है, है ना। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या छह दिया हुआ है बच्चों, पित्त कहाँ निर्मित होता है या भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है। पित्त कहाँ निर्मित होता है और ये भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है। तो यकृत गहरे लाल भूरे रंग की क्या है? ग्रंथि है। यकृत गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथि है जो उदर के ऊपरी भाग में दाहिनी यानी दक्षिण की ओर क्या होती है? अवस्थित होती है। यकृत गहरे लाल भूरे रंग की एक ग्रंथि है जो हमारे उदर यानी पेट के ऊपर वाले भाग में दक्षिण दिशा की ओर क्या होती है? स्थित होती है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह पीत रस को क्या करती है? स्रावित करती है, जो एक थैली के अंदर क्या होता है? संग्रहित होता रहता है। जो एक थैली के अंदर संग्रहित होता रहता है, इसे क्या कहते हैं? पित्ताशय कहते हैं। पीत रस जिसे वचा के पाचन में, किसके पाचन में? वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि पीत कहाँ निर्माण हो, निर्मित होता है? तो पीत आपका यकृत के अंदर निर्मित होता है। और ये इकट्ठा कहाँ होता है? तो ये इकट्ठा होता है आपके पित्ताशय के अंदर। किसके अंदर? पित्ताशय के अंदर। और ये भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है? तो वसा के पाचन में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये आपकी यकृत की संरचना दी गई है। देखो चित्र आपके सामने दिया हुआ है। यकृत, ये ऊपर वाला सबसे भाग जो दिख रहा है ये यकृत है। यकृत के ठीक नीचे ये पित्ताशय है, फिर ये बाया पिंड है और ये दाया पिंड है। यकृत के दो भाग है, ये बाया पिंड और ये दाया पिंड। इसके नीचे है ग्रहणी, है ना, फिर ये पित्ताशय वाहिनी है, इधर अग्नाशय है, ये पित्त नलिका है, फिर अग्नाशय नलिका है, है ना। ये अलग अलग यकृत के क्या है, भाग है। आगे बढ़े, सातवां प्रश्न, उस कार्बोहाइड्रेट का नाम लिखिए जिसका पाचन रूमिनेंट जुगाली करने वाले जीव के द्वारा किया जाता है परंतु मानव द्वारा नहीं किया जाता, इसका कारण बताओ। उस कार्बोहाइड्रेट का नाम बताना है जिसका पाचन जुगाली करने वाले जीव आसानी से कर पाते हैं लेकिन मानव नहीं कर पाता। तो रूमिनेंट, जो रूमिनेंट यानी जुगाली करने वाले जीव है वो सेलुलोज नामक कार्बोहाइड्रेट का पाचन कर सकते हैं परंतु मानव सेलुलोज नामक कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं कर सकता है। कारण यह है कि रूमिनेंट्स के अंदर क्षुद्रांत और बृहदांत्र के बीच थैली जैसी संरचना में सेलुलोज को पचाने वाले जीवाणु पाए जाते हैं। कारण क्या है कि जो जुगाली करने वाले जीव होते हैं उनकी छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में एक थैली जैसी संरचना पाई जाती है जिसमें सेलुलोज को, सेलुलोज नामक कार्बोहाइड्रेट को पचाने वाले जीवाणु पाए जाते हैं, जबकि मानव आहार नाल में सेलुलोज को पचाने वाले जीवाणु नहीं पाए जाते हैं। इस वजह से जो जुगाली करने वाले जीव हैं वो सेलुलोज नामक कार्बोहाइड्रेट का पाचन आसानी से कर पाते हैं, लेकिन मानव इसका पाचन नहीं कर पाता है। देखो, किसी जुगाली करने वाले जीव का यहाँ पर आमाशय का चित्र दिया हुआ है। यहाँ पर देखो, ये उसकी ग्रसिका है, ये इधर इसका मुख है, फिर देखो यहाँ पर ये रुमेन है, है ना, फिर ये क्षुद्रांत है, ये आपका आमाशय है, ये वाला पूरा भाग, ये अंधनाल है, और ये आपकी क्या है, बृहदांत्र है। तो ये अलग अलग इसके पाचन तंत्र के भाग है। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या आठ, क्या कारण है बच्चों कि हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त होती है? क्या कारण है कि हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत ही प्राप्त होती है? तो देखो, शरीर में अत्यधिक ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट के पाचन से क्या होती है, प्राप्त होती है। हमारे शरीर में बहुत अधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है, कार्बोहाइड्रेट के पाचन से।
ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का सबसे सरलतम रूप है। जो ग्लूकोज है वो कार्बोहाइड्रेट का सबसे सरल रूप है। शरीर में ग्लूकोज का पाचन एवं सीधा ही क्या हो जाता है, अवशोषण हो जाता है, जिसकी वजह से ग्लूकोज से हमें तुरंत ऊर्जा क्या होती है, प्राप्त होती है। कारण क्या है कि ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का सबसे सरल रूप है, जिसका पाचन और अवशोषण दोनों ही हमारे शरीर के अंदर डायरेक्टली हो जाता है। अत, अतः ग्लूकोज से हमें तुरंत ऊर्जा क्या होती है, प्राप्त हो जाती है। नौवां प्रश्न है, आहार नाल के कौन से भाग के द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित की जाती है? आहार नाल के कौन से भाग के द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित की जाती है? पहला है पचे हुए भोजन का अवशोषण, किसके द्वारा किया जाता है? क्षुद्रांत यानी छोटी आंत के द्वारा। पचे हुए भोजन का अवशोषण क्षुद्रांत यानी छोटी आंत के द्वारा किया जाता है। दूसरा, भोजन को चबाने का कार्य किस कहां पर होता है? तो वो होता है मुख गुहिका अथवा मुंह गुहिका में। भोजन को चबाने का कार्य कहाँ होता है? मुख गुहिका में। तीसरा, जीवाणुओं को नष्ट करना, ये कार्य कहाँ पर होता है? ये कार्य होता है बच्चों आमाशय में। कहाँ पर होता है? आमाशय में। फिर भोजन का संपूर्ण पाचन, ये भी कहाँ होता है? छोटी आंत में। कहाँ पर होता है? क्षुद्रांत यानी छोटी आंत में। फिर मल का निर्माण, ये कहाँ पर होता है? ये होता है बृहदांत्र यानी कि बड़ी आंत में। कहाँ पर होता है? बड़ी आंत के अंदर होता है। तो पहली खाली जगह में क्षुद्रांत, दूसरी में मुख गुहिका, तीसरी में आमाशय, चौथी में क्षुद्रांत और पांचवी में बृहदांत्र। आगे बढ़े प्रश्न संख्या दस, मानव और अमीबा के पोषण में कोई एक समानता और एक अंतर बताना है। मानव में पोषण की प्रक्रिया और अमीबा में पोषण की प्रक्रिया में एक एक समानता और एक एक अंतर। देखो समानता क्या है कि मानव और अमीबा दोनों में भोजन का पाचन कुछ विशिष्ट रसों के द्वारा होता है। इसके द्वारा होता है? कुछ विशिष्ट रसों के द्वारा होता है। अंतर क्या है? मानव को भोजन पचाने के लिए उसे पहले चबाना पड़ता है, परंतु अमीबा को ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता। ये दोनों के अंदर क्या हो गया? अंतर हो गया। फिर मानव आपका बहुकोशिकीय जीव है, जबकि अमीबा आपका एक कोशिकीय जीव है। ये अमीबा के अंदर जो अलग अलग भाग है उनका चित्र दिया हुआ है। जैसे यहाँ पर खाद्य दानियां हैं जिनकी मदद से ये भोजन को ग्रहण करता है। यहाँ पर खाद्य कलिका है, फिर ये पादाभ है, फिर ये केंद्रक है और फिर ये बहिक्षेपित अपशिष्ट है। ये अमीबा की संरचना के मुख्य भाग है। ठीक, अमीबा खाद्य दानियों की मदद से ही क्या करता है? भोजन का पाचन करता है। आगे बढ़े प्रश्न संख्या ग्यारह आपके सामने दिया हुआ है, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी के उचित कथन से कीजिए।
कॉलम ए और कॉलम बी। यहाँ पर देखो अलग अलग शरीर के भाग दिए हुए हैं, जिसमें लाल ग्रंथि, आमाशय, यकृत, मलाशय, क्षुद्रांत और बृहदांत्र, है ना। इनका हमें उनके उचित कार्य के साथ क्या करना है, मिलान करना है। तो देखो लाला ग्रंथि का काम क्या है, लाला रस को स्रावित करना। आमाशय का काम है अम्ल का निर्मोचन यानी अम्ल का श्राव करना। यकृत का कार्य है पीत रस का स्राव करना। मलाशय का कार्य है बिना पचे हुए भोजन का भंडारण करना। क्षुद्रांत का कार्य है पाचन का पूरा होना और बृहदांत्र का कार्य है जल का अवशोषण करना। तो ये अलग अलग भागों के अलग अलग कार्य है। आगे प्रश्न संख्या बारह, चित्र में दिए हुए पाचन तंत्र के आरेख को नामांकित करना है। आपका चित्र जो बुक के अंदर दिया गया है उसमें अलग अलग भागों के नाम लिखने हैं। देखो यहाँ पर सबसे ऊपर वाला भाग क्या है, पित्ताशय है। फिर यहाँ पर देखो ये वाला भाग आमाशय है। फिर ये वाला भाग आपका अग्नाशय है। ये आपका बृहदांत्र यानी बड़ी आंत है। फिर ये क्षुद्रांत यानी छोटी आंत है। और ये फिर आपका क्या है, मलाशय है। ये पाचन तंत्र के अलग अलग भागों के नाम है। ठीक, अगला प्रश्न संख्या तेरह कि क्या होगा, क्या हम केवल हरी सब्जियों अथवा घास का भोजन करके जीवन का निर्वाह कर सकते हैं, चर्चा कीजिए। क्या बोल रहा है कि क्या हम केवल सब्जियों और घास का सेवन करके अपने भोजन का घास का भोजन करके अपने जीवन का निर्वाह कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। इसका सेवन करके, केवल और केवल सब्जियों और घास का सेवन करके। आपको अनाज नहीं खाना तो उसके बिना क्या आप जिंदा रह सकते हैं, इस पर चर्चा करनी है। तो हम कहेंगे नहीं, केवल हरी सब्जियां या घास का भोजन से जीवन निर्वाह नहीं हो सकता। हरी सब्जियों में थोड़ी मात्रा में सेल्यूलोज, विटामिन्स और खनिज लवण होते हैं, जो जीवन निर्वाह के लिए क्या नहीं है, पर्याप्त नहीं है। जीवित रहने के लिए हमें दूसरे पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा की भी क्या होती है, आवश्यकता होती है। इसीलिए हमें ऐसे आहार यानी ऐसे भोजन की आवश्यकता होती है जिसमें भोजन के सभी घटक आवश्यक मात्रा में क्या हो, उपलब्ध हो, तभी हमारे शरीर की सभी आवश्यकताएं पूरी हो सकेगी और हमारे शरीर का जो उचित वृद्धि और विकास हो सकेगा। केवल सब्जियों और घास के सेवन से हमारा जीवन निर्वाह नहीं हो सकता है। ठीक, तो इस तरह बच्चों हमने आपके अध्याय दो के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।